हेलो दोस्तों, नमस्कार, welcome to exam master channel. और ये नोटिस यहाँ पर केंद्रीय विद्यालय संगठन की तरफ से आया है। और इस नोटिस पर अगर मैं बात करूँ तो केंद्रीय विद्यालय संगठन, ये नोटिस जो है दिखाया जा रहा है कई चैनल के द्वारा। With reference to subject cited above, it is to inform you that the date for conducting LDCE 2022 has been tentatively fixed on 22 जनवरी 2023 संडे को। अब कुछ लोग इस नोटिस को लगा करके बताएंगे आपको कि KVS का एग्ज़ाम आपका कब होने वाला है। देखिए, इसका आपका TGT, PGT, PRT से कोई मतलब नहीं है। और जो भी ये वीडियो बना रहा है KVS exam date announce, ये वो सब फर्जी है, ठीक है। ये LDCE के एग्ज़ाम डेट के अनाउंसमेंट है, इसका KVS TGT, PGT, PRT से कोई लेना देना नहीं है। अब इसके आधार पर वो आप लोगों को बताएंगे कि आपका भी एग्ज़ाम एक महीना दो महीना में हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है। वो अनुभवहीन लोग हैं, बेवकूफ़ लोग हैं, और मैं क्या कहूँ ऐसे लोगों को जो एक्साइटमेंट बढ़ाना चाहते हैं। देखिए, KVS का टीचिंग का नोटिफिकेशन आया है, ठीक है, और KVS नोटिफिकेशन के बाद एक प्रॉपर वक्त देता है। किसी भी हालत में, किसी भी हालत में आप ले लीजिए, आपका मई से पहले एग्ज़ाम नहीं होगा। पहले CBSE के बोर्ड एग्ज़ाम होंगे, उसके बाद NTA ये टेस्ट कराएगा। फालतू की बातों में ना पड़ें और फालतू कंफ्यूज ना हों। जो लोग ये थंबनेल लगा के KVS exam date आ गई, KVS exam date आ गई, जा करके उनके वीडियो डिसलाइक करिए और कमेंट में उनको जो है चार गाली दीजिए, समझ में आ जाएगा। ऐसे मतलब मैं भी रात में उठ के मुझे ये वीडियो बनाया पड़ा कि ये नोटिस आ गई है। मतलब यार ऐसे थोड़े ना होता है कि KVS का एग्ज़ाम डेट अभी फॉर्म भराया जा रहा है 22 जनवरी, ये यहाँ पर साफ साफ दिया रहा है, ये LDCE का है, तो टेंशन ना लो। अभी KVS TGT, PGT, PRT वाले निश्चिंत रहो, फॉर्म सही सही भरो, अच्छे से भरो। इसके बाद Exam Master आपको तैयारी करा रहा है, Exam Master application download कर लो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दे रहा हूँ, वहाँ से जो है एकदम बढ़िया से Exam Master application पर आओ और तैयारी करो। फालतू जो है फालतू लोगों के चक्कर में ना पड़ो, ठीक है। तो ये वीडियो मैं रात के 11 बजे बना रहा हूँ। Thank you so much, ठीक है। चलिए बाय बाय, टेक केयर।